पहले हमास फिर हिजबुल्ला इसके बाद हू थी और अब इस्रेल से भेड़ने के लिए लेबनन पहुंच शुकी है बेहत ख़तरनाक और एलीट फोस इस्रेल के सैने 24 घंटे हर सेकंड आखों में तेल डालकर इस्रेल और लेबनन की बॉर्डर की सुरक्षा कर रहे हैं और ऐसे वक्त में इस्रेल को एक बड़ी ख़बर मिली है ये ख़बर नेतन याहू के लिए मुसीबत पैदा करने वाली है इमाम हुसेन ब्रिगेट को सीरिया से लेबनन में शिफ्ट किया जा चुका है और लेबनन की अंदर इस वक्त इमाम हुसेन ब्रिगेट को मौजूद बताया जा रहा है ये दावा इसरेल डेफेंस पोर्स के अरबी भाषा के प्रवक्ता अविचाई अद्राई ने एक ट्वीट के जरियती है ट्वीट में लिखा गया है कि इमाम हुसेन ब्रिगेट को भी इरान फंड करता है और तावा ये किया जाता है कि ये इमाम हुसेन ब्रिगेट इरान के सबसे ताकतवर सेना इसलामिक रिवलोशनरी गार्ड को रिपोर्ट करती है इमाम हुसेन ब्रिगेट का सीधे लेबनन में पहुंचना बुरुआर को लेबनन से एक बार में लगातार 19 हमले और फिर शुक्रवार को हेजबुला के चीफ नसरॉला की फायर ब्रांड स्पीट से साफ है कि मेडल इस्ट में अमेरिका और इस्रेयल के लिए खत्रा बढ़ गया है इरान के राश्वबति इब्राहिम रईसी पहले ही चे तरहा है कि घाजा पट्टी को क्रॉस करके इस्रेयल ने रेड लाइन क्रॉस कर दी है अगर घाजा पर ग्राउंड ओपरेशन के दौरान हमास, फिलिस्तीन और हेजबुला ने एक साथ इस्रेयल पर हमला किया तो इनको रोकना इस्रेयल के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन जाएगा घाजा में हमास के लड़ाकों की तादाद 40 से 50 हजार के करीब है उत्तर की तरफ लेबनन में मिलीशिया, हेजबुला की तादाद 1 लाग से जादा है इनके सामने इस्रेयल में एक्टिव और रेजर्ब फोर्स मिलाकर 6 लाग से जादा सैनिक है यह आंकडे बताते हैं कि इस्रेयल के पास 4 गोना ताकत है लेकिन हेजबुला के चीफ नसरुला से फिर भी अमेरिका घबराता है क्योंकि नसरुला के पास अपने उजस्वी भाषणों के जरिये बड़ा संगठन खड़ा करने की और सैनिकों में जोश भरने की अदभुत क्षमता है सबसे बड़ी बात ये है कि हजबुला के पास एक ट्रेंड सेना है जिस पर विजय पाना हमास से भी ज्यादा कठिन काम है हजबुला के पास हतियारों का विशाल भंडार है हजबुला के पास गाइड़ेड मिसाइले भी हैं जो इसराइल के अंदर तक मार कर सकती है हजबुला के पास एंटी टैंक मिसाइलों का बहुत बड़ा जखीरा है जिसकी वज़े से इसराइल को नुकसान भी पहुंचा है ये मिसाइल इरान से सप्लाई की जाते रही है और ऐसी मिसाइलों का हिजबुल्ला के पास बहुत बड़ा जखीरा है हिजबुल्ला ने तीन तरह की अंटी टैंक गाइड़िट मिसाइल इस्तिमाल की ये है कॉर्नेट इसकी रेंज 5 किलोमीटर तक है ये रूस की मिसाइल है लेकिन अब इरान इसका देसी वर्जन देहलाविया तयार कर चुका है और इसी बहुत सी मिसाइल अब हिजबुल्ला के पास है दूसरी है BGM-71 TOW एंटी टैंग गाइड़िट मिसाइल रेंज है 3.5 किलोमीटर ये अमेरिका में बनी मिसाइल है लेकिन अब इसकी नकल इरान तयार कर रहा है और इसने हिजबुल्ला को सप्लाई की है तीसरी है 85 कॉनकॉर्स रेंज 4 किलोमीटर ये भी रूस ने बनाई है और अब इरान में ये दोसान नाम से तयार की जाती है तीनो मिसाइल बहुत इगातक है साथ अर्टूबर के बाद हिजबुल्ला सीधे जंग में नहीं कुदा था इसरेल की तरफ से हिजबुल्ला को चेतावनी लगातार दी जा रही थी लेकिन नौधन बॉटर पर जंग की शुरुवात इसरेल डिफेंस पोर्स की तरफ से की गए क्योंकि छुटपुट शुरुवाती गोलिबारी के बीच सबसे बड़ा और ताबरतोड हमला इसरेल की तरफ से ही किया गया था हिजबुल्ला के लड़ाकों की मौत जब शुरु होई उस वक्त भी हिजबुल्ला पसुपेश में था हलाकि ये फुल स्केल वार अभी भी नहीं है और इस तीन हफ़ते की लड़ाई में हिजबुल्ला के अब तक 50 से ज़ादा लड़ा के मारे जा चुके हैं ऑक्टूबर के तीसरे हफ़ते में तो हिजबुल्ला के 20 से ज़ादा लड़ा के मारे गए थे जिसके बाद इस जंग में हिजबुल्ला धीमा पड़ता नजर आया लेकिन बाद में धीरे धीरे वो इस जंग में फिर वापस आ गया इरान कभी अपनी जमीन पर युद्ध नहीं लड़ेगा क्योंकि उसके रण नीतिकार बहुत होशियार है इरान की सरकार यमन, इराग और सीरिया को जमीन का इस्तिमाल करके अमेरिका और इस्रेल के ठिकानों पर हमला कर रही है इन देशों में अपनी जणे जमाने के लिए इरान ने बरसों की मेहनत की है और अब वो उसका फायदा उठाना चाहते हैं लेबनन एक ऐसा ही देश है जो जंग की चपेट में धीरे धीरे आता जा रहा है लेबनन के अखबार नहार नेट में ये रेपोर्ट किया है कि इस्रेल ने ब्लीडा इलाके के पूर्वी बाहरी इलाके में फॉस्फोरस बम से हमला किया है जिसकी वज़े से वहां मौझूद आसपास के जंगलों में भारी आग लग गई थी इन फॉस्फोरस बमों से लगी आग लंबे इलाके में फैले जंगलों तक फैल गई जिससे भारी नुकसान हुआ इसराइल की तरफ से लगातार ये कहा जा रहा है कि लेबनान हिजबुल्ला के कंधों पर बंदूग रखकर जंग में कूदने का जोखिम ना उठाए क्योंकि इस बार लेबनान बहुत बुरी तरह जंग की चपेट में आएगा और फिर ये कहकर पलार नहीं जाड़ सकता कि इस जंग में उसे हिजबुल्ला ने घसीटा है इसरेल की प्रधान मंत्री बेनमिन नेतनियाहू पहले ही ये कह चुके हैं कि लेबनान को इस बार ऐसा जवाब दिया जाएगा कि वो दूसरी जंग लडने के काबल ही नहीं बचेगा नेतनियाहू के अलावा इसरेल की रक्षा मंत्री योग गैलन्ट पहले ही कह चुके हैं कि इस युद में इसरेल का बदला ये तै करेगा कि अगले 75 साल तक इसरेल इसरेल की जमीन पर रहेगा या नहीं अभी तक हिजबुल्ला के पचास से ज्यादा लडाकों के मारे जाने के खबरें आ चुकी हैं लेकिन इसके बावजूद भी इसरेल की रक्षा मंत्री ने बयान ये दिया है कि अभी वो युद को विस्तार नहीं देना चाहते है नोट करने वाली बात ये है कि जब इसरेल नौधन बॉर्डर पर युद का विस्तार नहीं चाहता है तब 45 से ज्यादा हिजबुल्ला लडाके मारे जा चुके हैं